हेलो एवरीवन तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं staffing के प्रोसेस और elements Of staffing के बारे में। इससे पहले के वीडियो में मैंने staffing का मीनिंग और साथ ही साथ उसके इंपॉर्टेंस भी बता रखी है तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के वो वीडियो ज़रूर देख ले ताकि आपको ये टॉपिक समझने में ईजी लगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग staffing process के बारे में। तो सबसे पहला है एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट। अब सबसे पहले ये बात होता है कि staffing क्या है। Staffing को हम लोग लाइन एक्टिविटी भी बोल सकते हैं और स्टाफ एक्टिविटी भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? लाइन और स्टाफ। अब कैसे बोल सकते हैं लाइन एक्टिविटी? लाइन एक्टिविटी इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि ये नॉर्मल जो Planning, Organizing, ये सारा जो फंक्शन होता है एक तरह से ये उसी तरह से काम भी करता है, जैसे अगर स्मॉल organization के केस में देखें तो। और staffing को हम लोग स्टाफ एक्टिविटी इसलिए बोल सकते हैं क्योंकि वो क्या करता है, मार्केटिंग management या फाइनेंशियल management की तरह भी उसमें काम होता है। मतलब या तो बोल सकते हैं कि मार्केटिंग management और फाइनेंशियल management की तरह ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी organization का। तो सबसे पहला एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट। अब staffing का जो प्रोसेस है वो कहाँ से होता है कि हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि हम हमको जो है कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ चाहिए और कैसे एम्प्लॉयज़ चाहिए, number and type of employees. तो सबसे पहला क्या होता है कि हम लोग देखते हैं कि हमारे organization में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है और किस तरह के एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है, मतलब उनका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड मतलब क्या होना चाहिए, कि कैसे लोग हम लोग हायर कर सकते हैं, वुमेन होने चाहिए या फिर स्किल्ड मतलब एजुकेटेड होने चाहिए, नॉन एजुकेटेड भी हो सकते हैं, या फिर किस तरह के एम्प्लॉयज़ चाहिए, वो सारा चीज़ क्या होता है फर्स्ट स्टेप में डिसाइड किया जाता है। और वो कैसे डिसाइड होता है, वो तीन चीज़ों को ध्यान में रख करके डिसाइड किया जाता है। पहला है वर्क लोड। वर्क लोड का मतलब होता है कि कितना ज़्यादा काम है, मतलब एक एम्प्लॉय को कितना ज़्यादा काम दिया जा रहा है। मतलब अगर बोले तो क्या हो सकता है कि इसमें हम लोग ये बोल सकते हैं कि कितने नंबर और कितने टाइप्स ऑफ एम्प्लॉयज़ ज़रूरी है काम करने के लिए। मतलब वर्कलोड हो गया, कितना काम है कंपनी के पास और उस काम को करने के लिए हमको कितने ज़्यादा नंबर के एम्प्लॉयज़ चाहिए और कौन-कौन से क्वालिफिकेशन वाले एम्प्लॉयज़ हमको चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है वर्क फोर्स। क्या है? वर्क फोर्स। अब वर्क फोर्स यहाँ पे क्या होता है, एम्प्लॉयज़ के बारे में। तो इसमें ये पता चलता है कि कितने जो एम्प्लॉयज़ है वो ओवर बर्डन है और कितने एम्प्लॉयज़ जो है वो अंडर बर्डन है। मतलब कि कोई एम्प्लॉय ऐसा भी हो सकता है जिसको ज़रूरत से ज़्यादा काम दिया गया हो और कोई एम्प्लॉय ऐसा भी हो सकता है जिसको क्या हो सके ज़रूरत से बहुत कम काम दिया गया। तो इस चीज़ को ध्यान में रख करके ही मैन पावर रिक्वायरमेंट को एस्टिमेट किया जाता है। उसके बाद क्या होता है, वर्क फोर्स और वर्कलोड में कंपैरिजन किया जाता है। ये दोनों के बीच में कंपैरिजन होगा और फिर उसी में पता लगेगा अगर मान लीजिए वर्क फोर्स ज़्यादा है तो क्या होगा, मतलब कि एम्प्लॉयज़ ज़्यादा है तो एम्प्लॉयज़ को क्या होगा, वहाँ से हटा दिया जाएगा जो एम्प्लॉयज़ एक्स्ट्रा है। और अगर वर्कलोड ज़्यादा है तो उस केस में क्या होगा, नए एम्प्लॉयज़ का वहाँ पे एंट्री होगा, उसके लिए प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो नेक्स्ट जो प्रोसेस होता है वो उसको कहता है recruitment. Recruitment मतलब होता है कि लोगों को बताना कि आप organization में जॉब वैकेंट है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, जॉब के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पे क्लियरली जैसे वैकेंसी आता है कोई भी चीज़ का तो क्लियरली बता दिया जाता है ना कि हाँ इतने नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ चाहिए हमको, इस चीज़ के लिए चाहिए, तो आपके पास ये ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन होने चाहिए, तभी आप इस चीज़ के लिए क्या है अप्लाई कर सकते हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे क्या होता है, रिक्रूट किया जाता है। तो अगर मान लीजिए कि recruitment हम लोग जो कर रहे हैं वो बहुत सारा कंपनी क्या कर सकता है, इंटरनल भी कर सकता है, एक्सटर्नल भी कर सकता है। अब इंटरनल का मतलब क्या होता है, इंटरनल मतलब होता है कि organization के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं वही लोग क्या कर सकते हैं, उस वैकेंट जॉब पोजीशन को फुलफिल कर सकते हैं, चाहे तो उनको प्रमोशन दे करके या फिर उनका दूसरा डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र करके। और एक्सटर्नल होता है कि जब हम लोग बाहर से लोग को अपॉइंट करते हैं कि वो यहाँ पे आए और क्या करें कि उस वैकेंट जॉब पोजीशन को क्या कर सके, पूरा कर सके या मतलब भर सके। इसके बाद नेक्स्ट होता है सिलेक्शन। अब क्या हुआ, सिलेक्शन का मतलब क्या होता है कि बेस्ट जो कैंडिडेट है उसको क्या करना है, सेलेक्ट करना है। जो मोस्ट सुटेबल कैंडिडेट होते हैं उनको सेलेक्ट किया जाता है कि वो वैकेंट जॉब पोजीशन को क्या कर सके, भर सके। हम लोग ना staffing को एक वर्ड है staffing के लिए, staffing को एक और चीज़ बोल सकते हैं, इसको हम लोग बोल सकते हैं negative process. अब इसको negative process क्यों बोलते हैं, उसका जवाब भी आपको इस सिलेक्शन के ही पॉइंट पे मिलेगा। क्योंकि क्या होता है, मान लीजिए कि कोई जॉब वैकेंसी निकला, ठीक है, अब वैकेंसी निकला है तो अब वैकेंसी में ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ दो ही लोग आएंगे अप्लाई करेंगे। उसमें क्या होता है, मान लीजिए एक हज़ार लोग क्या किए, अप्लाई किए, पर जब organization के पास पाँच ही सीट है, पाँच ही जॉब वैकेंट है, तो वो क्या करेगा, पाँच को ही लेगा। तो वहाँ पे क्या हो रहा है, नेगेटिव हो रहा है, negative process है, क्योंकि जितना लोग अप्लाई किया उतना लोग को यहाँ पे सीट नहीं मिल रहा, उतना लोग का यहाँ पे सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। तो इसीलिए इसको negative process भी बोला जाता है। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले तो हमको बेस्ट चूज़ करना है, तो हम सारा कुछ तो को, को तो कर भी नहीं सकते। बहुत बार कैसे क्या होता है कि फाइव वैकेंट पोजीशन होता है, लेकिन हमको वहाँ पे सिर्फ चार ही बेस्ट समझ में आता है, एक सीट फिर भी क्या होता है कई बार खाली रह जाता है। तो सॉरी, यहाँ पे क्या होता है कि जो बेस्ट होते हैं कैंडिडेट उन्हीं को यहाँ पे क्या किया जाता है, सेलेक्ट किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन। तो प्लेसमेंट का मतलब होता है कि जो जॉब पोजीशन के लिए उनको अप्लाई किया गया, जो पोस्ट के लिए उनको मतलब सेलेक्ट किया गया है, उसको क्या कर सकते हैं, उसका वहाँ पे क्या होता है, प्लेसमेंट हो जाता है उस कंपनी में, वो आ जाता है वैकेंट जॉब पोजीशन को वो क्या करते हैं, ऑक्यूपाई कर लेते हैं। ओरिएंटेशन का यहाँ पे मतलब होता है कि इंट्रोड्यूस कराना न्यू एम्प्लॉयज़ से, जो न्यू एम्प्लॉयज़ है उनको क्या करना, जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ है उनको क्या करना, इंट्रोड्यूस कराना। जो स्मॉल कंपनीज होते हैं ना, वहाँ पे क्या होता है कि जो सुपीरियर होता है, जो सुपीरियर होता है वही क्या करता है, न्यू एम्प्लॉय को सबके सामने ले जा करके इंट्रोड्यूस कराता है। पर जो बड़े कंपनी होते हैं वो एक ओरिएंटेशन का प्रोग्राम रखती है, जिससे कि क्या कर सके कि जो न्यू एम्प्लॉयज़ हैं उनको ओल्ड एम्प्लॉयज़ के साथ क्या कर सके, वो इंट्रोड्यूस करा सके। नेक्स्ट है training एंड development.
अब जैसे उनका प्लेसमेंट और ओरिएंटेशन हो गया, एम्प्लॉयज़ को क्या होता है, प्रॉपर training दिया जाता है ताकि उनका अच्छी तरह से development हो सके और वो अच्छी तरह से काम कर सके, उनका एफिशिएंसी लेवल जो है वो और ज़्यादा बढ़ सके और organization का जो गोल है, जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या हो सके, पूरा हो सके। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके elements के। तो इसके थ्री elements होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है recruitment. recruitment होता क्या है? recruitment का मतलब होता है यहाँ पे कि हम लोग क्या करते हैं कि जो भी कैंडिडेट्स है, चाहे वो कंपनी के अंदर के हो चाहे वो कंपनी के बाहर हो, हम लोग क्या करते हैं, उनको अट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं? अट्रैक्ट। अट्रैक्ट क्यों करते हैं? ताकि क्या हो सके कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट जो है वो अप्लाई कर सके वैकेंट जॉब पोजीशन के लिए। तो इसमें क्या होता है, हम लोग दो तरह से recruitment कर सकते हैं। दो सोर्सेज होता है, पहला होता है इंटरनल और दूसरा होता है एक्सटर्नल। इंटरनल का मतलब होता है कि जो एम्प्लॉयज़ ऑलरेडी कंपनी में काम कर रहे हैं उन्हीं को या तो ट्रांसफ़र दे करके या प्रमोशन से किसी भी तरह से उनको क्या कर सके, हम लोग वैकेंट जॉब पोजीशन के लिए ऑक्यूपाई कर सकें। दूसरा है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल का मतलब ये होता है कि हम लोग बाहर से कैंडिडेट को मतलब इनवाइट करते हैं कि वो जॉब वैकेंट जॉब पोजीशन के लिए क्या कर सके, अप्लाई कर सके, ताकि वो वैकेंट जॉब पोजीशन क्या हो सके, फुलफिल हो सके। तो ये जो चाहे हम लोग डायरेक्ट recruitment से भी कर सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट दे करके भी कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज या जो भी प्लेसमेंट एजेंसीज हैं उनके थ्रू भी ये चीज़ हो सकता है। या तो बहुत सारे organization ऐसे होते हैं जो कॉलेजेस या इंस्टीट्यूशंस जाते हैं ताकि वहाँ से क्या कर सके वो फ्रेश ग्रेजुएट्स को या ऐसे लोग को जिसको टेक्नोलॉजी के बारे में अच्छा खासा नॉलेज है, या तो इसको दो वर्ड में हम लोग कैंपस recruitment भी बोल सकते हैं। इसी के थ्रू क्या होता है, recruitment किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सिलेक्शन की। सिलेक्शन का मतलब क्या होता है कि हम लोगों को एक बार जब recruitment हो का प्रोसेस हो गया, मतलब हम लोग बाहर के जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, मतलब अंदर के जो भी एम्प्लॉयज़ है, बाहर के जो भी कैंडिडेट हैं, वो लोग क्या करते हैं, अट्रैक्ट होते हैं। उसके बाद क्या होता है कि जो बेस्ट पर्सन होते हैं उसको क्या किया जाता है, यहाँ पे सेलेक्ट किया जाता है। मतलब कि जो मोस्ट सूटेबल कैंडिडेट होते हैं उनको सेलेक्ट किया जाता है, जिससे कि वो क्या कर सके, जो वैकेंट जॉब पोजीशन है उसको फुलफिल कर सके। इसके बाद नेक्स्ट है training. तो एक बार जैसे उनका सिलेक्शन हो जाता है, उनको क्या किया जाता है, जो एम्प्लॉयज़ हो जाते हैं उस समय उनको क्या किया जाता है, उनको training दिया जाता है, ताकि क्या हो सके कि उनका ओवरऑल development हो सके। वो क्या करता है, ये जो प्रोसेस होता है वो पर्सनल ग्रोथ पे ज़्यादा फोकस करता है और एम्प्लॉय का development में भी ज़्यादा फोकस करता है, क्योंकि अगर एम्प्लॉय डेवलप एम्प्लॉयज़ का development होगा तो जाहिर सी बात है organization का भी कहीं ना कहीं development होगा। पर development का मतलब सिर्फ training देना या सिर्फ नॉर्मल कुछ भी नहीं होता है। training तो सिर्फ एक पार्ट होता है development का। development जो है वो ओवरऑल होता है, ओवरऑल ग्रोथ जो होता है एम्प्लॉय का, उसको यहाँ पे development बोला जाता है। तो क्या होता है, सबसे पहले रिक्रूट किया जाता है, उसके बाद सेलेक्ट किया जाता है, सिलेक्शन होता है, उसके बाद क्या होता है, एम्प्लॉयज़ को training दिया जाता है जिससे कि उनका ओवरऑल development हो सके।
तो अगर किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you.